नम्मर 31, cos a बराबर में x दिया है, तो sin a को x के मान में, तो sin a बराबर में हो जाएगा, root under 1 minus cos square a, अब यहाँ cos a का value रख़़दा, root under 1 minus x square यहाँ से जाज़एगा sin a का value, sin 42 बराबर में p दिया है, तो sin 48 पूछ रहा है, मैं लिख सकता हूँ, root under 1 minus, 1 minus cos square a 48, तो cos 48 का value क्या है, तो आप देखो sin 42 को, अगर cos में बदलोगे, तो वह cos 48 ही नहोगा, चलिए, यानि कि root under 1 minus p square, यहाँ से sin 48 का value, ठीक है, समझे रहा है ना बात को, चलो, अगला देखते हैं, यहाँ पर यह इसका मान निकाला, तो आप सीधे value रख दो ला 33 नमबर में, 2, 10, 45 का 1 का square, plus cos 30 का root 3 बटा 2 का square, minus sin 60 का root 3 बटा 2 का square, यह यह कट जाएगा, 1 का square रहां दो एकम दो आजाएगा answer, चलते हैं, आगे,